Very very good morning all of you. Actually it's afternoon but मुझे ठंड लग रही है तो गुड मॉर्निंग जैसा ही फील हो रहा है। चलो तो क्लास शुरू करते हैं। आज की क्लास में हम इंसेक्ट क्लासिफिकेशन करने वाले हैं। थोड़ा सा बोरिंग पार्ट लगेगा आपको, लेकिन इम्पॉर्टेंट पार्ट है। इंसेक्ट क्लासिफिकेशन नहीं आएगा तो आगे कैसे मूव करेंगे, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। Very very good afternoon Pragati, Hardik, Deepti. And if you are at a comfortable position, अगर आप शांति से कमरे में बैठकर अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं तो गाइज अपना कैमरा भी ऑन कर सकते हैं ताकि हमारी क्लास टू वे इंटरैक्टिव रहे। और कोई भी क्वेश्चन हो, क्वेरी हो तो आप अपना माइक ऑन करके डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ चैट बॉक्स में भी लिख सकते हैं, ठीक है। हो जाएगी बच्चे, don't worry, ठीक है। चलो क्लास शुरू करें। सो क्लासिफिकेशन जो है आपकी एनिमल किंगडम से शुरू होती है। कुछ चीज़ों को हम प्लांट किंगडम में डालते हैं, कुछ एनिमल किंगडम में डालते हैं। तो ऑफ कोर्स इंसेक्ट हैं तो एनिमल किंगडम में डालेंगे। हम यहाँ पर कहाँ से पढ़ना शुरू करेंगे? आर्थ्रोपोडा से पढ़ना शुरू करेंगे, ठीक है। तो आर्थ्रोपोडा आपका फाइलम है जिसमें इंसेक्ट को डाला गया है, राइट। आर्थ्रोपोडा का लिटरेट मीनिंग क्या होता है? Jointed legs. Arthropoda का मतलब होता है जॉइंटेड लेग्स, है ना। मैंने आपको कल लर्निंग टेक्निक भी बताई थी इसकी। आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा से हमें अर्थराइटिस याद रख सकते हैं। अर्थराइटिस जब होता है तो क्या होता है? जॉइंट्स में पेन होता है, जॉइंट आ जाता है, है ना। तो आर्थ्रोपोडा का जो लिटरेट मीनिंग है वो क्या है? जॉइंटेड लेग्स है। तो सारे इंसेक्ट जो है आपके फाइलम आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करते हैं। किस फाइलम से बिलोंग करते हैं? आर्थ्रोपोडा फाइलम से बिलोंग करते हैं। क्या क्या स्पेशलिटी है आर्थ्रोपोडा फाइलम की? जो भी इंसेक्ट हैं जिनमें सेगमेंटेड बॉडी है, यानी कि उनकी बॉडीज सेगमेंट में बटी हुई है, उनकी बायलेटरल सिमेट्री है, यानी कि उनको दो भागों में बांटा जा सकता है एक स्पेसिफिक प्लेन में, है ना। बायलेटरल सिमेट्री क्या है? जब आप मुझे कट करेंगे, हाफ इधर हाफ इधर, मैं इक्वल डिवाइड हो जाती हूँ, है ना। तो ये क्या है? बायलेटरल सिमेट्री है। वहीं कुछ भी चीज है जो राउंड है, है ना। अब मैं इसको ऐसे काटूं, ऐसे काटूं, ऐसे काटूं, किसी भी प्लेन में काटूं, ये टू इक्वल हाफ में ही डिवाइड होता है। ऐसे सिमेट्री को क्या कहते हैं? रेडियल सिमेट्री कहते हैं, right. So this is bilateral symmetry, जो एक ही प्लेन में दो भागों में बंटती है। किसी भी प्लेन में काटो, अगर वो दो भागों में बट जाती है तो उसे जो है रेडियल सिमेट्री कहते हैं। तो जो आर्थ्रोपोडा के अंडर इंसेक्ट है ना, वो रेडियल सिमेट्री के, सॉरी बायलेटरल सिमेट्री के होते हैं, यानी कि एक स्पेसिफिक प्लेन में ही आप उनको काट सकते हैं। पेयर्ड जॉइंटेड अपेंडेजेस यूजुअली जो है टर्मिनेट होती हैं और जो आपके काइटिनेशियस एक्सोस्केलेटन इसमें प्रेजेंट होता है, है ना। सभी में हम देखते हैं इंसेक्ट में एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट है और काइटिनेशियस होता है, यानी कि काइटिन का बना हुआ होता है, ठीक है। बच्चे नोट्स जो है, मेरा जो पर्सनल मानना है वो ये है कि बच्चे को नींद आ जाती है, स्पेशली जब हम स्क्रीन के सामने बैठे होते हैं, है ना। So just to be active in the class, आप अपने साथ एक नोटबुक लेके बैठिए, एक पेन लेके बैठिए एंड जस्ट जो भी आपको इम्पोर्टेंट लगता है, नया वर्ड लगता है, उसको ऐसे ही स्क्रम्बलिंग जैसे हम करते हैं ना, कुछ कुछ लिख लिया कुछ छोड़ दिया, ताकि आपका दिमाग एक्टिवेट रहे, वो काम आप कर सकते हैं। बाकी आपको नोट्स बनाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ये सारी पीडीएफ्स आपको अवेलेबल होंगी। ओके, सारी पीडीएफ्स आपको मिलेंगी। और आज देखो मैं वाइट बैकग्राउंड भी लेके आई हूँ आप लोगों के लिए, ताकि ये प्रिंटेबल फॉर्म में आ सके इजीली, है ना। चलो, वेंट्रल नर्वस सिस्टम इसमें प्रेजेंट है, डोर्सल हार्ट प्रेजेंट है। वेंट्रल नर्वस सिस्टम क्या है? आगे की तरफ, ये हमारा वेंट्रल साइड है, है ना, क्योंकि जब आप ऐसे ग्राउंड की तरफ होंगे ना, अपने हाथ ग्राउंड पर टच करेंगे, तो जो हिस्सा ग्राउंड की तरफ होता है, धरती की तरफ होता है, वो वेंट्रल साइड होता है। उसके ऑपोजिट जो हिस्सा होता है उसे डोर्सल साइड कहते हैं, ठीक है। तो आपका जो नर्वस सिस्टम आर्थ्रोपोडा ऑर्डर में है ये वेंट्रल टाइप का होता है, और हार्ट जो है इसमें डोर्सल टाइप का होता है। मुझे पता नहीं स्टूडियो में लाइट की क्या प्रॉब्लम है, मतलब बंदा खड़ा है पढ़ा रहा है, लाइट चली जाती है। चलो, डोर्सल हार्ट क्या है? पीछे की तरफ, है ना, तो ये इधर इनका हार्ट प्रेजेंट होता है। हमारा हार्ट आगे की तरफ वेंट्रल साइड में प्रेजेंट होता है, इंसेक्ट्स का ऑपोजिट होता है, डोर्सल साइड में हार्ट प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ये जो आपके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो स्पेसिफिक इंसेक्ट के नहीं है, ये आर्थ्रोपोडा फाइलम के हैं। आर्थ्रोपोडा में सिर्फ इंसेक्ट नहीं आते, और भी बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स हैं जो आर्थ्रोपोडा फाइलम में आते हैं। फटाफट से मुझे एग्जाम्पल बताओ, आर्थ्रोपोडा में और कौन से कौन से एनिमल्स आते हैं, फटाफट से बताओ। सेंसर्स तो लगे हैं, लेकिन अगर मैं हिल डुल रही हूँ तो सेंसर्स को सही से काम करना चाहिए ना। आपके स्पाइडर्स हैं, है ना, स्पाइडर्स आपके इंसेक्ट्स में नहीं आते, लेकिन आर्थ्रोपोडा ऑर्डर में फाइलम में आते हैं, ठीक है। आपके ये हैं क्रैब्स हैं, क्रैब्स आपके आर्थ्रोपोड्स में आते हैं लेकिन इंसेक्ट्स में नहीं आते हैं। ग्रास हॉपर इंसेक्ट है बच्चा। हाँ, स्कॉर्पियंस हैं, क्रैब्स हैं, है ना, स्कॉर्पियंस हैं। तो ये आपके क्या है, ये इंसेक्ट नहीं है लेकिन ये आर्थ्रोपोडा में आते हैं, यानी कि इसमें ज्यादा फाइलम है भाई। लेकिन हाँ, अगर हम बात करें सिर्फ आर्थ्रोपोडा ऑर्डर की तो 3/4 पॉपुलेशन जो है आपकी आर्थ्रोपोडा की, सॉरी पॉपुलेशन आपकी क्या है, इंसेक्ट की ही पॉपुलेशन प्रेजेंट होती है, ठीक है।
मस्कीटो भी इंसेक्ट है, बुद्धू कहीं के। हाँ, प्रॉन्स हैं, क्रैब्स हैं, स्कॉर्पियंस हैं, स्पाइडर्स हैं, ये इंसेक्ट की कैटेगरी में नहीं आते, लेकिन ये आर्थ्रोपोड की कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। आर्थ्रोपोड जो है आपके, इनमें हीमोसिलिक बॉडी कैविटी होती है, यानी कि इनका बॉडी कैविटी के अंदर, बॉडी के अंदर पूरी एक होलो कैविटी प्रेजेंट होती है, हीमोसिलिक कैविटी, जिसमें ब्लड फ्लो करता है। हेम मतलब ब्लड, ठीक है, तो इसमें ब्लड फ्लो करता है, हीमोसिलिक कैविटी है। Muscles are composed of striated fibres, muscle जो है इसकी स्ट्रेटेड फाइबर्स की बनी होती है, जैसे हमारी मसल्स में ग्लोबुलिन भी है, मायोलिन भी है, है ना, तो इनकी जो मसल्स हैं स्ट्रेटेड फाइबर्स की बनी हुई होती हैं। साइलेटेड एपिथेलियम is absent, इनकी जो एपिथेलियम है, स्किन है, ऊपर की जो लेयर है उसके ऊपर हेयर सिलेट्स प्रेजेंट नहीं होते, हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं बट सिलेट प्रेजेंट नहीं होते, सीलिया प्रेजेंट नहीं होते, है ना। सीलिया क्या होते हैं, अपेंडेजेस होती हैं, जैसे फ्लैजिलम होता है। फ्लैजिलम और सीलिया का डिफरेंस मैं अभी यहाँ नहीं बताऊंगी, ये आपका बॉटनी जूलॉजी का पार्ट है, एग्रीकल्चर का पार्ट नहीं है, right. Open type of circulatory system इसमें प्रेजेंट होता है, इसीलिए हम कहते हैं हीमोसिलिक बॉडी कह लीजिए या open type of circulatory system कह लीजिए, एक ही बात है। तो इनका जो ब्लड है, जैसे हमारा ब्लड कहाँ है, आर्टरीज और वेन्स में बह रहा है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड अलग है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड अलग है, लेकिन आर्थ्रोपोड्स में ऐसा नहीं है, इनमें बॉडी कैविटी प्रेजेंट है। बॉडी की जो कैविटी है उसी में ब्लड खुला फ्लो कर रहा है, सीधा ऑर्गन्स को वॉश करता है, है ना। तो बिल्कुल ऐसे ही कि अगर आप किसी समुद्र किनारे एक चेयर पे बैठे हो और टाइड आए और आपको वॉश करके चली जाए, है ना, तो समुद्र में आप गए नहीं, गीले हो गए। तो ऑर्गन्स जो है अपनी जगह पर हैं, उन्हें ब्लड वॉश करता रहता है, उनके ऊपर से घूमता रहता है, तो उन्हें वहां से ऑक्सीजन डिराइव हो जाता है, राइट। चलो उसके बाद आपका फाइलम के बाद आता है इंसेक्टा की क्लास, ठीक है। पहले फाइलम आया है, फाइलम में मैंने बताया ना, इसमें स्पाइडर्स भी हैं, इसमें क्रैब्स भी हैं, इसमें आपके जो है स्कॉर्पियंस भी हैं, लेकिन इंसेक्टा में ये नहीं आते। तो ऐसा क्या खास है इंसेक्टा में कि ये नहीं आ पाते हैं? तो इनमें भी जो है सेगमेंटेड बॉडी के साथ साथ एक और चीज़ है कि इनकी जो बॉडी है वो तीन भागों में डिवाइड होती है, है ना। सेगमेंटेड बॉडी तो आर्थ्रोपोड्स में भी हमने देखा था, इंसेक्टा में स्पेसिफिक क्या है, इसकी जो बॉडी है वो तीन सेगमेंट्स में डिवाइड होती है, हेड, थोरैक्स, एब्डोमेन। ये तीन सेगमेंट्स में इसकी बॉडी जो है डिवाइड होती है क्लास इंसेक्टा में, ठीक है। इसीलिए एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मैंने अभी रिसेंटली यूट्यूब पर भी करवाया था, है ना, स्पाइडर्स को इंसेक्ट में क्यों नहीं काउंट किया जाता, उसमें से एक रीज़न यही है, स्पाइडर्स में जो बॉडी है वो टू सेगमेंटेड है, दो भागों में बटी हुई है, तीन भागों में नहीं बटी हुई है, ठीक है। तो इसी वजह से वन ऑफ the reason ये है कि उसको इंसेक्टा में नहीं काउंट किया जाता है। They possess a pair of pairs of legs and hence the name is Hexapoda. इनमें तीन पेयर ऑफ लेग प्रेजेंट होती है, तीन पेयर मतलब छह लेग्स प्रेजेंट होती हैं, इसीलिए इनको इंसेक्टा ऑर्डर में काउंट किया जाता है, क्योंकि हेक्सा का मतलब क्या है 6, पोडा का मतलब क्या है लेग्स। तो अभी अभी एफसीआई के स्टूडेंट ने पूछा भी था कि मैम अगर मुझसे कोई पूछे कि एक आइडेंटिफिकेशन मार्क क्या है इंसेक्टा क्लासिफिकेशन का या इंसेक्ट क्लास का, तो भैया वो है 6 लेग्स। हेक्सापोडा नाम ही है क्लास का। अब एक्चुअली क्लास इंसेक्टा नहीं होती है, क्लास हेक्सापोडा होती है, यानी कि 6 लेग सबसे इंपॉर्टेंट एंड की फीचर है, है ना। तो इनमें 6 लेग प्रेजेंट होती हैं। स्पाइडर्स में तो 6 ही प्रेजेंट होती है जनरली, लेकिन बहुत सारे आपके नॉन इंसेक्ट जो आपके एनिमल्स हैं which comes under arthropoda, उनमें 8 लेग प्रेजेंट है किसी में, 10 लेग प्रेजेंट है किसी में, है ना। तो वो लोग इंसेक्टा क्लास में नहीं काउंट होंगे, ठीक है। प्रेजेंस ऑफ 1 और 2 पेयर ऑफ विंग्स, इनमें जनरली जो है 2 पेयर ऑफ विंग्स प्रेजेंट होते हैं, 4 विंग्स और हिंड विंग्स। लेकिन कभी कभी किसी किसी में एक ही पेयर प्रेजेंट होता है, वो भी मैं बताऊंगी किस में होता है जब हम पीछे चलेंगे, राइट। रेस्पिरेशन इसमें जो है इंटरनल एयर ट्यूब्स के थ्रू होता है, यानी कि ट्रैकिया के थ्रू होता है। अब आपके ट्रैकिया कैसे काम करते हैं, है ना, ये आपका ट्रैकियल सिस्टम है, आपका यहाँ पर लंग्स होता है, लेकिन इंसेक्ट के पास लंग्स नहीं होते, राइट, इसके पास लंग्स नहीं है। तो इनकी ट्रैकिया क्या करती है, डायरेक्टली ऑर्गन में या सेल में एंटर करती है और डायरेक्टली ऑक्सीजन प्रोवाइड करती है। तो पूरे में जो है, जैसे आपका पूरे सिटी में पाइपलाइन सिस्टम फैला होता है, इनका भी पाइपलाइन सिस्टम फैला होता है हर जगह, हर ऑर्गन के आसपास, जहां ये डायरेक्टली ऑक्सीजन ट्रेवल करवाते हैं ट्रैकिया से, ठीक है। Genital opening situated at the posterior end of the body, जो बॉडी के पीछे वाला हिस्सा है, पोस्टीरियर एंड है, उस तरफ जेनाइटल ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं, राइट। चलो, सो ये हो गई आपकी क्लास इंसेक्टा, राइट। प्रेजेंस है इसमें मेटामॉर्फोसिस की भी। देखो दो तरीके की डेवलपमेंट होती है किसी भी इंसेक्ट की, क्या है, दो तरीके की डेवलपमेंट होती है, डायरेक्ट डेवलपमेंट होती है और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होती है, ठीक है। डायरेक्ट डेवलपमेंट का क्या मतलब है, उसमें मेटामॉर्फोसिस एब्सेंट होता है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब है उसमें मेटामॉर्फोसिस प्रेजेंट होता है। अब ये मेटामॉर्फोसिस क्या होता है, डेवलपमेंटल डेवलपमेंटल एक्टिविटीज जो इमेच्योर इंसेक्ट से मैच्योर बनाती है उसे, एडल्ट बनाती है उसे। अब आप बच्चे थे, है ना, जैसे जैसे अगर आप मेल हैं, बड़े होंगे, आप में बियर्ड डेवलप होगी, आपकी आवाज़ भारी होगी, है ना, एकदम से हाइट निकलेगी, स्टाउट बॉडी होने लग जाएगी। जब तक बच्चे छोटे होते हैं ना, मेल फीमेल की बॉडी एक जैसी रहती है, बाद में मेल्स की बॉडी ज़्यादा स्टाउट होने लगती है, टेस्टोस्टेरोन बढ़ने लगता है। तो ये जो चेंजेस हैं ये आपके मेटामॉर्फोसिस हैं। क्या है? मेटामॉर्फोसिस है। उसी तरीके से जो इंसेक्ट में मेटामॉर्फोसिस होता है, जो उसको इमेच्योर से मैच्योर बनाता है, एडल्ट बनाता है, उन प्रोसेस को क्या कहते हैं? मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। एक्सक्रीशन इनमें जनरली मालफीजियन ट्यूब्यूल्स की हेल्प से किया जाता है, है ना। तो ये आपके इंसेक्ट क्लास के जो है मेजर फीचर्स हैं। की फीचर कौन सा है? सिक्स लेग वाला जो है की फीचर है, राइट। अब हम बात करते हैं आपके ए टेरिगोट्स की, ठीक है। ए टेरिगोट्स, इनको ए मेटाबोला भी कहते हैं, क्योंकि ये जो है आपके ए टेरिगोट का मतलब क्या है? Wingless insect. जो हमारी इंसेक्ट की क्लासिफिकेशन है ये विंग्स के बेसिस पर रखी गई है, तो जिनमें विंग्स प्रेजेंट नहीं है वो ए टेरिगोट्स होते हैं, राइट। तो बेसिकली एक्चुअली ये सब क्लास है ए टेरिगोट्स, राइट। बच्चे टॉपिक क्या आया था तो आपके मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है। जनरली afo के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखें तो हमारी क्रॉप पेस्ट से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, क्लासिफिकेशन से कोई इक्का दुक्का क्वेश्चन आपको मिल सकता है, बट बहुत कॉमन सा ही मिलेगा, है ना। और मॉर्फोलॉजी से भी आपको बेसिक क्वेश्चन मिलेंगे, बहुत ज़्यादा एडवांस क्वेश्चन नहीं मिलेंगे। एडवांस क्वेश्चन जो आपके बनते हैं वो आपके क्रॉप पेस्ट से बनते हैं, जो कि हम बाद में कवर करेंगे। हमारा जो सीक्वेंस चलेगा, इंट्रोडक्टरी क्लास हो चुकी है आपकी, जिसमें हमने थोड़ी बहुत हिस्ट्री देखी है, इंपॉर्टेंट टर्म्स देखी है। आज अपनी क्लासिफिकेशन है, क्लासिफिकेशन के बाद हम इंसेक्ट मॉर्फोलॉजी कवर करेंगे और इंसेक्ट मॉर्फोलॉजी कवर करने के बाद हम क्रॉप पेस्ट पर मूव करेंगे, ठीक है। तो ये आपके ए टेरिगोट्स हैं। ए टेरिगोट्स में क्या है? विंग्स प्रेजेंट नहीं होते, ये विंगलेस इंसेक्ट होते हैं। क्या होते हैं? विंगलेस इंसेक्ट होते हैं। प्रोट्यूरा आपका टेल्स एंड टेल, ये एग्जाम्पल्स गिवन है आपके, these are your examples. Protura से कौन है? टेल्स एंड टेल्स है। डिप्लूरा से डिप्लूरेंस है। कॉलम्बोला से स्प्रिंग टेल्स है। थाइसेनोयूरा से ब्रिसल टेल्स है या फिर सिल्वर फिश है। तो ये आपके वो सब क्लास में आते हैं जिनके पास विंग्स प्रेजेंट नहीं होते, विंगलेस होते हैं, राइट। इनमें एक चीज है, यहाँ पर आपका ये जो ऑर्डर है थाइसेनोयूरा, और थ्रिप्स का ऑर्डर होता है थाइसेनोप्ट्रा। तो थाइसेनोप्ट्रा और थाइसेनोयूरा में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो थ्रिप्स का ऑर्डर थाइसेनोप्ट्रा है, ट्रा लगेगा उसमें, ठीक है। और थाइसेनोयूरा में सिल्वर फिश आती है, इसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, है ना। ये जो आपको फोटोग्राफ है किसकी दी हुई है, ये आपको टेल्सन टेल की दी हुई है, है ना। ये आपकी जो फोटोग्राफ है किसकी है, डिप्लूरा की दी हुई है, है ना। तो these are your wingless, इनमें विंग्स प्रेजेंट नहीं होते। फिर आते हैं टेरिगोट्स। टेरिगोट्स में विंग्स प्रेजेंट होते हैं, सिंपल सी बात है, ए लगा दिया मतलब एब्सेंट है। जिनमें विंग्स एब्सेंट है वो होते हैं ए टेरिगोट्स, जिनमें विंग्स प्रेजेंट है वो होते हैं टेरिगोट्स। ए टेरिगोट्स और टेरिगोट्स का डिफरेंस यहाँ पर मैंने दिया हुआ है। If you want you can read, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस कतई भी नहीं है, ना के ही बराबर है। जो चीज़ आपको याद रखनी है वो सिर्फ दो चीज़ें याद रखनी है। ए टेरिगोट्स का मतलब है विंगलेस इंसेक्ट, इनमें विंग्स प्रेजेंट नहीं होते। और ए मेटाबोला भी है उसका नाम। ए मेटाबोला का मतलब है उसमें मेटामॉर्फोसिस भी नहीं होता है, यानी कि इनके जो यंग वंस हैं ये इनके एडल्ट स्टेज से मिलते हैं, इन्हें मेटामॉर्फोसिस की जरूरत नहीं पड़ती है। वहीं जो टेरिगोट्स हैं, टेरिगोट्स में विंग्स प्रेजेंट होते हैं। अब विंग्स सीधा बच्चे पैदा जब होते हैं इमेच्योर स्टेज में होते हैं जब तो नहीं होते, बाद में डेवलप होते हैं, तो इनको मेटामॉर्फोसिस की जरूरत पड़ती है। तो जिनमें विंग्स प्रेजेंट है उनमें मेटामॉर्फोसिस भी प्रेजेंट है, जिनमें विंग्स एब्सेंट है उनमें मेटामॉर्फोसिस भी एब्सेंट है, राइट। उसके बाद आपके जो ये टेरिगोट्स हैं यानी कि विंग्स वाले इंसेक्ट हैं, इनमें भी आगे डिवीजन होता है एक्सोटेरिगोटा, एंडोटेरिगोटा। एक्सोटेरिगोटा यानी कि विंग्स जिनके बाहर डेवलप होते हैं, आउटसाइड डेवलप होते हैं, और एंडोटेरिगोटा जिनके विंग्स इनसाइड डेवलप होते हैं, यानी कि जो प्यूपल स्टेज में जाते हैं, जो प्यूपल स्टेज में जाते हैं उनके विंग्स इंटरनली डेवलप होते हैं, जो प्यूपल स्टेज में नहीं जाते, रेस्टिंग स्टेज में नहीं जाते हैं, उनके विंग्स एक्सटर्नली डेवलप होते हैं, तो वो एक्सोटेरिगोटा में आते हैं। क्योंकि एक्सो का मतलब क्या है, आउटसाइड, एक्सो का मतलब क्या है, आउटसाइड, एंडो का मतलब क्या है, इनसाइड, है ना। तो इनमें इनसाइड डेवलप होते हैं, तो इनको कहते हैं होलोमेटाबोला और इनको कहते हैं हेमी मेटाबोला। हेमी का मतलब है मेटामॉर्फोसिस is incomplete, metamorphosis इसमें इनकम्प्लीट होती है क्योंकि इसमें प्यूपल स्टेज नहीं होती, इसमें मेटामॉर्फोसिस पूरी होती है, कंप्लीट होती है, यानी कि एग, लार्वा, प्यूपा, एडल्ट चारों स्टेज प्रेजेंट होती है, कंप्लीट होती है, तो इसको हम कहते हैं होलोमेटाबोला, है ना। होलो मतलब कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस, हेमी मतलब हाफ मेटामॉर्फोसिस या फिर इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस।
हो गया। उसके बाद एक्सोटेरोगोटा में कौन से आते हैं और एंडोटेरोगोटा में कौन से आते हैं? तो एक्सोटेरोगोटा में आपके आते हैं ओडोंटा, ड्रैगन फ्लाइज, डैमसन फ्लाइज, है ना। तो एक्सोटेरोगोटा यानी कि जिनके विंग्स डेवलप होते हैं बाहर, जिनमें प्यूपल स्टेज नहीं होती, उनमें पहला ऑर्डर हमें कौन सा याद करना है? ओडोंटा ऑर्डर याद करना है। ओडोंटा ऑर्डर में आपका जो है फर्स्ट है dragon fly and damsel fly, इनके एग्जाम्पल्स हैं। एग्जाम्पल्स के अलावा कुछ और फालतू चीजें याद करने की जरूरत हमें नहीं है। की फीचर क्या है ओडोंटा ऑर्डर का? इसके ना मेम्ब्रेनस विंग्स होते हैं, लंबे लंबे मेम्ब्रेनस विंग्स होते हैं और इसके विंग्स के ऊपर एक जो है ब्लैक सा मार्क प्रेजेंट होता है जिसको स्टिग्मा कहते हैं या टेरोस्टिग्मा कहते हैं, है ना। इस तरीके से विंग्स प्रेजेंट है तो इसके ऊपर यहाँ पर ये मार्क प्रेजेंट होता है जिसको टेरोस्टिग्मा कहते हैं। तो ये ओडोंटा ऑर्डर में प्रेजेंट होता है। उसके बाद प्लिकोप्ट्रा है, प्लिकोप्ट्रा में आपके स्टोन फ्लाइज आते हैं, है ना। उसके बाद डिक्टियोप्ट्रा है, डिक्टियोप्ट्रा में आपके कॉकरोच और प्रेइंग मेंटिड्स यानी कि मेंटिड्स आते हैं। उसके बाद ग्राइलोब्लेटोडिया है, इसमें ग्राइलोब्लेटिड्स आते हैं, ये तो सिमिलर नाम है। और ऑर्थोप्ट्रा है जिसमें आपके ग्रास होपर्स और लोकस्ट आते हैं, है ना। ग्रास होपर और लोकस्ट किसमें है? ऑर्थोप्ट्रा ऑर्डर में आते हैं, ठीक है। बच्चे अगर वीडियो नहीं दिख रही है तो बेसिकली आपका नेटवर्क वीक है, क्योंकि और किसी बच्चे को प्रॉब्लम नहीं हो रही है, ठीक है। अब ग्रास होपर और लोकस्ट में क्या डिफरेंस है? ग्रास होपर जनरली क्या होते हैं? ब्राइट कलर्स के होते हैं, ग्रीन कलर के जैसे आपको दिख रहे हैं। लोकस्ट क्या है? लोकस्ट आपके 100 कलर के होते हैं, ब्राउन कलर के, गंदे से कलर के होते हैं, है ना। दूसरा डिफरेंस क्या है? लोकस्ट की बॉडी जो है वो कैसी होती है? स्टाउट होती है। जैसे मेल्स की बॉडी थोड़ी स्टाउट होती है, है ना, as compare to female. Female कितनी भी हेल्दी हो वो मेल जितनी स्टाउट बॉडी उसकी नहीं होती। उसी तरीके से लोकस्ट के जो बॉडी है वो स्टाउट बॉडी है, बॉडी बिल्डिंग टाइप्स है, जिम जाता है, है ना, तो इसकी जो है स्टाउट बॉडी है। और जो आपका ग्रास होपर है उसकी बॉडी स्टाउटेड नहीं है ज़्यादा, ठीक है। तो ये इनमें दो डिफरेंसेस होते हैं, राइट। तो ये सारे आपके कौन से हैं ऑर्डर्स जो एक्सोटेरागोटा में आते हैं? Odonata order, Plecoptera order, Dictyoptera order, Grylloblattodea order या फिर ऑर्थोप्ट्रा ऑर्डर। सबसे ज्यादा कॉमन और कौन से हैं? डिक्टियोप्ट्रा, ऑर्थोप्ट्रा, ओडोंटा, है ना। ये सारे आपने अच्छे से सुने हुए भी हैं। ऑर्थोप्ट्रा से आपके ग्रास होपर्स बिलोंग करते हैं, डिक्टियोप्ट्रा से आपका कॉकरोच बिलोंग करता है, ओडोंटा से आपकी damsel fly and dragon fly belong करती है, राइट।
यस बच्चे, सभी लेक्चर स्मार्ट बोर्ड से ही होंगे। IBPS AFO की सारी क्लासेस स्मार्ट बोर्ड से ही होंगी। वैसे हम हर बैच में ही ट्राई करते हैं कि सारी क्लासेस स्मार्ट बोर्ड से ही हो। जब ऑक्यूपेंसी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तब प्रॉब्लम आ जाती है, है ना, क्योंकि अब हमें टाइम स्लॉट मिल गया है, अब हम इस टाइम स्लॉट को छोड़ेंगे ही नहीं, तो अब हमारी सारी क्लासेस स्मार्ट बोर्ड से होंगी। एंडोटेरिगोट्स, एंडोटेरिगोट्स यानी कि जिनके विंग्स इंटरनली डेवलप होते हैं, ठीक है। जैसे आपका मिकोप्ट्रा है जिसके में स्कॉर्पियन फ्लाइज आती हैं, है ना। तो ये आपकी स्कॉर्पियन फ्लाइज है, अगर आपने नहीं देखी, स्कॉर्पियन सभी ने देखा है। स्कॉर्पियन फ्लाई जो है ये पीछे से इनमें स्कॉर्पियो जैसा स्ट्रक्चर भी प्रेजेंट है और इनमें विंग्स भी प्रेजेंट है, है ना। तो ये आती हैं आपके मिकोप्ट्रा ऑर्डर में स्कॉर्पियन फ्लाइज। फिर आती है आपकी ट्राइकोप्ट्रा। ट्राइकोप्ट्रा में आपकी आती है कैडिस फ्लाइज। ट्राइकोप्ट्रा में आती है आपकी कैडिस फ्लाई। कैडिस फ्लाई कैसी है? कैडिस फ्लाई कुछ कुछ आपकी मोथ जैसी दिखती है, लेकिन साइज में काफी छोटी होती है एज कंपेयर टू मोथ, ठीक है। तो ये आपकी जो है ट्राइकोप्ट्रा में आती है कैडिस फ्लाई। फिर आपके लेपिडोप्ट्रा में, लेपिडोप्ट्रा में कौन से कौन से आते हैं? मोथ और बटरफ्लाई। जो आपका डिफरेंस ग्रास होपर और लोकस्ट का था वही मोथ और बटरफ्लाई का होता है। बटरफ्लाई ब्राइटर इन कलर्स होती है, मोथ 100 कलर की होती है, स्टाउटेड बॉडी होती है। बटरफ्लाई थोड़ा भाई नाजुक कली, सुंदर सी प्यारी सी बच्ची है जो इधर उधर उछलती हुई घूमती है, फूलों पे बैठे हुए घूमती है, है ना। तो बटरफ्लाई ब्राइटर इन कलर्स है, मोथ जो है वाइल्ड है, 100 कलर की या ब्राउन कलर की आपको दिखती है, राइट। डिप्ट्रा में आपके फ्लाइज और मस्कीटो आते हैं। तो जो मस्कीटो लिख रहे थे ना आर्थ्रोपोडा में, उनको पड़ेगा अब डंडा, ठीक है। तो मस्कीटोज हैं, फ्लाई हैं, जो भी आपके वो आपके किस में आते हैं, मक्खियां और क्या बोलेंगे मच्छर, ये आपके डिप्ट्रा ऑर्डर में आते हैं, ठीक है। ये आपके किस ऑर्डर में आते हैं? डिप्ट्रा ऑर्डर में आते हैं। फिर एक ऑर्डर है सिफेनोप्ट्रा। सिफेनोप्ट्रा ऑर्डर में फ्लीज आती हैं, फ्लाइज नहीं आती है, याद रखना है। सिफेनोप्ट्रा में फ्लीज आती हैं, फ्लाइज नहीं आती। और ये फ्लीज क्या है? ये ब्लड फीडर्स हैं, they are blood feeders. ये पैरासाइट्स होती हैं नेचर में, है ना, ब्लड फीडर्स होती हैं। तो सिफेनोप्ट्रा काफी छोटा ऑर्डर है, एक्चुअली शायद सबसे छोटा ऑर्डर है पूरी क्लासिफिकेशन का, जिसमें फ्लीज आती हैं और ये ब्लड फीडर्स हैं। हिमनोप्ट्रा में आपकी आंट्स, बीज, वास्प, ये सब किस में आते हैं? हिमनोप्ट्रा ऑर्डर में आते हैं। और कोलियोप्ट्रा आपका बिटल्स और वीविल्स में आते हैं, ठीक है। बिटल्स एंड वीविल्स किस में आते हैं? कोलियोप्ट्रा ऑर्डर में आते हैं। तो ये सारे आपके एग्जाम्पल हैं एक्सोटेरिगोटा के। और ये जो दो स्लाइड है ये है सबसे इंपॉर्टेंट। अगर क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन आता है तो मोस्ट प्रोबेबली इन दो स्लाइड से ही आएगा, क्योंकि क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन काफी कॉमन सा ही बनकर आता है, ठीक है।
अब बात करेंगे ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर की। ऑर्थोप्टेरा का जो लिटरेट मीनिंग होता है स्ट्रेट विंग्स। ऑर्थोप्टेरा में आपके सारे ग्रास हॉपर्स आते हैं, चाहे वो आपका एरेकिडी फैमिली हो, आपकी टेटिगोनिडी फैमिली हो। एरेकिनिडी में आपके राइस ग्रास हॉपर्स आते हैं, वहीं टेटिगोनिडी फैमिली में आपके जो है सरफेस ग्रास हॉपर्स आते हैं। बट ऑर्थोप्टेरा की फैमिलीज को याद करना बिल्कुल भी इम्पॉर्टेंट नहीं है। जो फैमिलीज इंपॉर्टेंट होंगी वो मैं बता दूंगी, लेकिन एक बार तो भैया क्लासिफिकेशन को सिस्टमेटिक वे से करते हुए जाएंगे, बीच में छोड़ते हुए जंप करते हुए तो नहीं जाएंगे, है ना। तो ये आपकी दो फैमिलीज हैं जो ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर में रहती हैं। उसके बाद आता है आपका डिक्टियोप्टेरा, जिसमें आपके मेंटिड्स आते हैं, है ना। सो इसमें आपका डिक्टियोप्टेरा में आते हैं मेंटिडी फैमिली। मेंटिडी फैमिली में प्रेइंग मेंटिस आता है। क्योंकि वो प्रे करता है तो वो बहुत रिलीजियस है, तो उसके नाम में क्या आता है? मेंटिस रिलीजियोसा। क्या आता है? मेंटिस रिलीजियोसा। और मेंटिस से ही मेंटिडी फैमिली बनती है जो डिक्टियोप्टेरा में आ रही है। आइसोप्टेरा, आइसोप्टेरा में होते हैं, आइसो का मतलब होता है सेम, है ना, जिनके विंग्स सेम होते हैं तो उनको कहते हैं आइसोप्टेरा ऑर्डर में फॉल करते हैं। तो आइसोप्टेरा ऑर्डर में होते हैं आपके टर्माइट्स एंड व्हाइट फ्लाई। इनमें क्या होते हैं आइसोप्टेरा ऑर्डर में? सेम विंग्स। क्या होते हैं? Same wings. तो ये आइसोप्टेरा में टर्माइट्स और व्हाइट आंट्स आती हैं, राइट। थाइसेनोप्टेरा, अब देखो थाइसेनोयूरा था जिसमें विंगलेस इंसेक्ट थे, थाइसेनोप्टेरा में आपके क्या है? थ्रिप्स हैं, जो किस फैमिली से बिलोंग करते हैं? थ्रिपिडी फैमिली से बिलोंग करते हैं। Thrips, Thripidae family, Thysanoptera order, तीनों मिलते जुलते नाम है, इजीली याद रहेंगे, है ना। उसके बाद हेमिप्टेरा आता है। हेमिप्टेरा में आपकी जो है मेंटिडी आती है family, Mantidae family. Mantidae family में आपका ग्रीन बग आएगा, रेड पंपकिन बग आएगा और कैबेज पेंटेड बग आएगा, ठीक है। Green bug, red pumpkin bug, cabbage bug. अब ये तीनों ही आपकी क्रॉप्स पर फीड करते हैं, तो इसको हमें थोड़ा सा याद रखना है। ये हेमिप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। हेमी मतलब हाफ, हेमी का मतलब क्या है? हाफ, है ना। हेमी का मतलब क्या होता है? हाफ। तो इसमें जो विंग्स हैं ये इस तरीके के होते हैं, हाफ तो हार्ड हो जाते हैं और हाफ मेम्ब्रेनस रहते हैं। ऐसे विंग्स को कहते हैं, क्या कहते हैं? जल्दी जल्दी बताओ क्या कहते हैं ऐसे विंग्स को? ऐसे विंग्स को क्या कहते हैं? हेमीलाइट्रा।
हेमी इलाइट्रा। तो हेमिप्टेरा ऑर्डर का जो आपको एक चीज याद रखनी है वो क्या रखनी है, हेमिप्टेरा ऑर्डर में hemi elytra type of wings present होते हैं। तो हाफ विंग्स जो इनके हार्ड हो जाते हैं और हाफ इनके मेम्ब्रेनस रहते हैं। उसके बाद मिरिडे फैमिली है। मिरिडे फैमिली में आपका आता है टी मस्कीटो बग, ठीक है। मिरिडे फैमिली में आता है टी मस्कीटो बग और आपका जो है टी मस्कीटो बग का नाम क्या है, हेलो पेल्टिस एंटनी। तो कैसे याद करते हैं हम इसको, एंटनी आएगा तो पहले क्या बोलोगे, हेलो बोलोगे, फिर उससे पूछोगे चाय पिएगा कि नहीं पिएगा। तो टी मस्कीटो बग का नाम क्या है, हेलो पेल्टिस एंटनी, ठीक है। उसके बाद आपका पायरोकॉरिडी फैमिली है जिसमें आपका रेड कॉटन बग आता है। सिकाडिडेली फैमिली है, सिकाडिडेली फैमिली इंपॉर्टेंट है। देखो मैं बता रही हूँ फैमिलीज कौन सी इंपॉर्टेंट है, है ना। सिकाडिडेली फैमिली इंपॉर्टेंट है, इसमें आपके जेसिड्स और लीफ होपर्स आते हैं। क्या आते हैं, जेसिड्स और लीफ होपर, ठीक है। सो बच्चे कंफ्यूज रहते हैं एफिड्स में, जेसिड्स में। तो जेसिड आपके सिकाडिडेली फैमिली से बिलोंग करते हैं और लीफ होपर्स भी आपकी सिकाडिडेली फैमिली से बिलोंग करता है। वही ग्रास होपर का ऑर्डर ही अलग है, फैमिली छोड़ो, वो आपके ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करता है, है ना। तो लीफ होपर अलग है और ग्रास होपर अलग है। ग्रास होपर बड़े होते हैं, लीफ होपर छोटे होते हैं साइज में। उसके बाद आपका होमोप्टेरा आता है। Homoptera means homo means same, है ना। तो जो आपके ये हेमिप्टेरा ऑर्डर थे इसमें एक्चुअली दो सब ऑर्डर्स हैं, हेमिप्टेरा, हेट्रोप्टेरा एंड होमोप्टेरा। तो अभी तक हम हेट्रोप्टेरा पढ़ रहे थे जिनके आगे और पीछे के विंग्स अलग अलग हैं। जिनके आगे और पीछे के विंग्स सेम होते हैं वो होमोप्टेरा ऑर्डर में आते हैं, है ना। क्योंकि होमो का मतलब क्या है, सिमिलर। होमो का मतलब क्या है, सिमिलर। तो इसमें आता है आपका डेल्फासाइड, डेल्फासाइड जिसमें आता है ब्राउन प्लांट होपर। अब ये ब्राउन प्लांट होपर आप सभी लोगों ने सुना हुआ है, पैडी में आता है, ब्राउन होपर इसी की वजह से होता है। साइंटिफिक नेम बताओ जरा ब्राउन प्लांट होपर का, what is the scientific name of brown plant hopper? क्या होगा scientific name brown plant hopper का? यस, नीला पर्वता ल्यूगिन्स। तो ये आपकी डेल्फिसिडी फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक है। तो उसके बाद आता है आपका व्हाइट बैक्ड प्लांट होपर जो कि राइस में आता है। फिर आपकी एफिडी फैमिली आती है होमोप्टेरा में। जैसिड वाली फैमिली किस में थी? हेट्रोप्टेरा में थी। एफिडी फैमिली किस में है? एफिडी फैमिली आपकी होमोप्टेरा में है। एफिड्स इसमें आते हैं। स्यूडोकॉक्सिडी फैमिली है, ये भी इंपॉर्टेंट है। स्यूडोकॉक्सिडी एंड कॉक्सिडी। स्यूडोकॉक्सिडी में मिलीबग्स आते हैं एंड कॉक्सिडी में स्केल्स आते हैं। मिलीबग्स क्योंकि स्केल जैसे ही दिखते हैं बट स्केल होते नहीं हैं, तो इनको स्यूडोकॉक्सिडी बोलते हैं, यानी कि झूठी कॉक्सिडी है ना, स्यूडोकॉक्सिडी, फॉल्स कॉक्सिडी। तो स्यूडोकॉक्सिडी में आपके मिलीबग्स आते हैं और कॉक्सिडी में आपके स्केल इंसेक्ट्स आते हैं, ठीक है। अब व्हाइट फ्लाई की फैमिली भी पूछ ली जाती है भाई, आजकल बहुत ट्रेंड में है व्हाइट फ्लाई, किसी से कंट्रोल नहीं हो रही है, है ना। तो एल्यूरोरिडी फैमिली कौन सी है? व्हाइट फ्लाई की फैमिली है। एल्यूरॉन से मतलब होता है कलरलेस, एल्यूरॉन का मतलब होता है कलरलेस, फीका, है ना। तो क्योंकि आपकी व्हाइट फ्लाई जो है व्हाइट कलर की है तो बेसिकली कलरलेस है, तो ये एल्यूरोरिडी फैमिली से बिलोंग करती है, right. So these are your three important ones in Homoptera. उसके बाद आते हैं लेपिडोप्टेरा पर। लेपिडोप्टेरा पर आपकी फर्स्ट फैमिली है नॉक्टिडी फैमिली। कौन सी है? नॉक्टिडी फैमिली। तो इसके जो इंसेक्ट है वो बड़े ही नॉटी हैं, तो वो रात में ट्रैवल करने निकलते हैं, रात को एक्टिवेट रहते हैं, निशाचर हैं। तो ये नॉक्टिडी फैमिली से बिलोंग करते हैं, है ना। मिथिमा सेपरेटा है और आपका जो है स्पोडिप्टेरा लिट्यूरा है, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा है। ये तीनों नाम बहुत कॉमन है, बहुत पेस्ट में बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं और ये तीनों नाम आप सब लोगों ने सुने हुए हैं, है ना। स्पोडिप्टेरा लिट्यूरा कौन सा है? टबैको कैटरपिलर है। कटवर्म क्या है? हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा है, है ना। तो ये आपके इंपॉर्टेंट क्रॉप पेस्ट हैं और ये आपके नॉक्टिडी फैमिली से बिलोंग करते हैं। जनरली आप देखेंगे अगर कोई मोथ आपकी क्रॉप पर अटैक कर रही है और आपकी क्रॉप को डैमेज कर रही है, या तो वो नॉक्टिडी फैमिली से बिलोंग करेगी या वो पायरेलिडी फैमिली से बिलोंग करेगी। तो आंख बंद करके इन दोनों में से एक टिक्का मार लेना, दोनों होंगे अगर ऑप्शन में तो आपको याद भी रखना पड़ेगा, ठीक है। तो नॉक्टिडी फैमिली से आपके ज्यादा फेमस इंसेक्ट हैं हेलिकोवर्पा, स्पोडिप्टेरा एंड मिथीमा, ठीक है। ये तीनों इंसेक्ट किससे हैं? नॉक्टिडी फैमिली से बिलोंग करते हैं। उसके बाद जो है इसमें और इम्पोर्टेंट कुछ भी नहीं है, आप चाहे रीड कर सकते हैं, क्योंकि मैं नहीं चाहती कल कोई कहे कि मैम ने कंटेंट पूरा नहीं दिया। If you want you can read, but important families ये नहीं है, ठीक है। लाइमन ट्रीडी फैमिली है जिसमें आपका येलो हेरी कैटरपिलर आ रहा है और आपका ये कैस्टर हेरी कैटरपिलर है, पैडी है, तो ये आपके मतलब डिफरेंट डिफरेंट लाइमेंट्रिडी फैमिली के मेंबर्स हैं, but this is not much important family, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैमिली नहीं है, राइट। गैलेचिडी फैमिली इंपॉर्टेंट है। गैलेचिडी फैमिली में आपकी एंग्विस ग्रेन मोथ आती है। एंग्विस ग्रेन मोथ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्टोर्ड पेस्ट है आपका। तो ये किस बिलोंग करता है? ये गैलेचिडी फैमिली से बिलोंग करता है, है ना। तो क्योंकि ये स्टोर्ड पेस्ट है, तो स्टोर जहाँ आपने किया है वहाँ गलियों में से गुजर के इसको जो है उनके पास जाना पड़ता है, उसको अटैक करना है, उसको फीड करना है। तो एंग्विस ग्रेन मोथ जो है गैलिचिडी फैमिली से बिलोंग करती है, गली से हम इसको याद रखेंगे, है ना। कॉटन पिंक बॉल वॉर्म है, ये आपका जो है पेक्टिनोफोरा गोसिपेला, ये भी जो है आपका गैलिचिडी फैमिली से बिलोंग करता है। So it can be asked, but जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो क्या है आपकी एंग्विस ग्रेन मोथ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लेपिडोप्टेरा के बाद बारी आती है आपकी कोलियोप्टेरा ऑर्डर की, जिसपे आपके बिटल्स और वीवल्स आते हैं। कौन से आते हैं? बिटल्स आते हैं और वीवल्स आते हैं, राइट। सो कोलियोप्टेरा ऑर्डर में first is your Coccinellidae family. क्या है? कॉक्सिनालिडी फैमिली। तो कॉक्सिनालिडी फैमिली से आपके जो है these are predators on aphids, ये एफिड्स पर प्रीडेट करते हैं। प्रीडेट कौन करता है? जो लाइव ऑर्गेनिज्म को पकड़ कर खाता है वो प्रीडेट करता है, है ना। तो ये एफिड्स पर प्रीडेट करते हैं। नाम क्या है इनका? Menochilus sexmaculata. This is the name of the predators on the aphids. उसके बाद predator on cottony cushion scale, ये इंपॉर्टेंट है। Predator on cottony cushion scale, इसमें क्या है आपका? रोडालिया कार्डिनलिस। क्या है? रोडालिया कार्डिनलिस, ठीक है। So this is your predator on cottony cushion scales. Lady bird beetle on brinjal, ये भी है आपका हीनोसेल्पी एपिलाचना विग्नियो पंक्टाटा, ठीक है। तो ये आपके जनरली बायो कंट्रोल्स में यूज होते हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट है। They can be used in bio controls, ये बायो कंट्रोल्स में यूज हो सकते हैं। So they are the important ones. चलो नेक्स्ट, ब्रुकिडी फैमिली है। ब्रुकिडी फैमिली में आपकी पर्ल्स बिटल आती है। Pearls beetle is from your Bruchidae family, जिसको कैलोसोब्रुकस चाइनेंसिस कहा जाता है। तो इसके नाम में ही ब्रुकस आ रहा है, है ना, कैलोसोब्रुकस। तो ये क्या है? ब्रुकिडी फैमिली से बिलोंग करता है पर्ल्स बिटल। अगेन ये आपका क्या है? स्टोर्ड पेस्ट है, राइट। स्कैरबिडी फैमिली से बिलोंग करते हैं आपके राइनोसोरस बिटल्स।
एंड आपकी कर्किलिडी फैमिली से बिलोंग करता है वीविल्स। कर्किलिडी फैमिली से कौन बिलोंग कर रहा है? वीविल्स बिलोंग कर रहे हैं। ये नाम भी अजीब सा है तो अक्सर पूछ लिया जाता है, वीविल्स किस फैमिली से बिलोंग करते हैं? तो वीविल्स कोलियोप्टेरा ऑर्डर में कर्किलिनियोडी फैमिली से बिलोंग करते हैं, ठीक है। चलो कोलियोप्टेरा के बाद आता है हिमनोप्टेरा। हिमनोप्टेरा में जिसमें आपके हनी बीज आते हैं, वास्प आते हैं, ये सारे आपके किससे हैं? हिमनोप्टेरा ऑर्डर से हैं, ठीक है। तो फर्स्ट इसमें क्या है? टेंथ्रिनिडी फैमिली, टेंथ्रिनिडी फैमिली, तो ये सॉ फ्लाइज इसका एग्जाम्पल है। टेंथ्रिनिडी फैमिली जो है, टेंथ या टीथ याद रख लीजिए आप, टीथ, तो टीथ लाइक को हम कहते हैं saw like, they are just synonym. तो इसमें सॉ फ्लाई आती है। इक्यूनोमोनिडी फैमिली है, इक्यूनोमोनिडी फैमिली में आपके जो है जवार के पैरासाइट्स हैं, लार्वल पैरासाइट्स हैं जो जवार पर फीड करते हैं, ये आपके इक्यूनोमोनिडी फैमिली। इक्यूनोमोनिडी फैमिली में जनरली आपके पैरासाइट्स ही इंक्लूड किए जाते हैं क्योंकि इसमें पैरासाइट्स आते हैं, अगेन ये बायो कंट्रोल में यूज हो जाते हैं, राइट। उसके बाद जो आपकी ब्रैकेनॉइडी फैमिली है जिसमें ब्रेकन आता है, तो आपको जो याद रखना है वो सिर्फ याद रखना है ट्राइकोग्रामेटिडी फैमिली। क्या याद रखना है? ट्राइकोग्रामेटिडी फैमिली, जिससे आपका ट्राइकोग्रामा मिलता है ना। ट्राइकोग्रामा बहुत इंपॉर्टेंट बायो कंट्रोल है एंटोमोलॉजी में, मतलब हर जगह ट्राइकोग्रामा ही डाला जा रहा होता है। तो ट्राइकोग्रामा की फैमिली क्या है? ट्राइकोग्रामेटिडी फैमिली है, जो कि उससे बिल्कुल मिलता हुआ नाम है, तो हम इसको आसानी से याद रख सकते हैं, राइट। उसके बाद आता है आपका डिप्ट्रा ऑर्डर। तो डिप्ट्रा ऑर्डर में कौन सी कौन सी फैमिली इंपॉर्टेंट है? First is your Cecidomyiidae family, Cecidomyiidae, ठीक है। तो गॉल मिज है, गॉल फ्लाई है, तो ये जो है आपके सेसिडोमाइसिडीज फैमिली से बिलोंग करते हैं। टेफ्रिडी फैमिली है जिससे आपकी फ्रूट फ्लाई है, फ्रूट फ्लाई आपकी टेफ्रिडी फैमिली से बिलोंग करती है। तो फ्रूट फ्लाई क्योंकि जल्दी जल्दी इधर उधर उड़ती रहती है, टफरियां मारती रहती है, तो ये टेफ्रिडी फैमिली से बिलोंग करती है, राइट। कुकुरबिटेशी फैमिली के इन फ्रूट फ्लाई हो, चाहे आपके किसी भी फ्रूट फ्लाई हो, जनरली आपके सारे टेफ्रिडी फैमिली से ही बिलोंग करते हैं। फ्रूट फ्लाई टेफ्रिडी आपने याद रखना है क्योंकि फ्रूट फ्लाई बहुत टफरियां मारती है, ठीक है। एग्रोमाइसिडीज से आपके जो है लीफ माइनर्स बिलोंग करते हैं। लीफ माइनर्स क्या है? लीफ माइनर्स ये आपकी जैसे लीफ है ना, इसमें इस तरीके से माइंस बनाते हैं, गुफाएं बनाते हैं, तो ये आपके लीफ माइनर्स होते हैं। कौन सी फैमिली से बिलोंग करते हैं? एग्रोमाइसिडीज फैमिली से बिलोंग करते हैं। ट्रैकिनीडा है वो टैकिनिड फैमिली से बिलोंग करता है, it is also a parasite. Okay, तो ये आपके इंपॉर्टेंट है यहाँ पर एग्रोमाइसिडीज एंड टेफ्रिटिडी फैमिली जो कि डिप्ट्रा ऑर्डर में आते हैं, राइट। उसके बाद आपकी हाउस फ्लाई क्योंकि अभी रह गई है तो ये आपकी जो है मस्किडी फैमिली से आती है। This is your Muscidae family, है ना। तो हाउस फ्लाई आपकी मस्किडी फैमिली से बिलोंग करती है, इसका भी पूछा जाता है कई बार ना। हाउस फ्लाई की फैमिली कौन सी है, तो हाउस फ्लाई की फैमिली है आपकी मस्किडी फैमिली, ठीक है। तो ये भी हो गया है हमारा, और इसमें कोई इम्पोर्टेंट नहीं है जो आपको याद रखने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। So this is the end of the classification. मुझे लग रहा है आप लोग काफ़ी बोर हो गए हो आज की क्लास में, क्लासिफिकेशन थोड़ा सा ऐसा ही पार्ट है, बट जो एटलीस्ट मैंने इम्पोर्टेंट बताए हैं बच्चे वो सारा अच्छे से करना। एक तो क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन एक आधा ही आएगा, लेकिन हमें वो एक आधा भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है एग्जाम में, सिलेक्शन के लिए सारे क्वेश्चन करने ज़रूरी है। साथ ही साथ हमने सिर्फ वही क्लासिफिकेशन की है कि जो classification generally agriculture point of view से इम्पोर्टेंट है। अगर पूरे एंटोमोलॉजी की क्लासिफिकेशन करेंगे तो कभी खत्म ही नहीं होगी। ये हम सिर्फ वो क्लासिफिकेशन करें जो एंटोमोलॉजी एग्रीकल्चर में इम्पोर्टेंस रखती है। ज़्यादा मैंने आपको हर क्लास के फीचर्स करवाने, लिखवाना, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ एग्जाम्पल से याद है और तो वही कुछ दो चार एग्जाम्पल पूछे जाते हैं एग्जाम में, ये किस फैमिली से है या इस फैमिली से ये कौन है, इस तरीके के ही डायरेक्ट क्वेश्चन इनके बनते हैं, ठीक है। चलो, हाँ, याद करना थोड़ा मुश्किल है, कई कई जगह जो है स्टोरीज बनाकर याद करना पड़ता है, किसी चीज़ से रिलेट करके याद करना पड़ता है। और एक्चुअली जैसे हमने पूरी क्लासिफिकेशन आज एक क्लास में कंप्लीट किया, आज सारे नाम आपने नए सुने हैं तो डिफिकल्ट लगता है, लेकिन अब जब आप इसको रिवाइज करेंगे और तीसरी चौथी बार जब रिवाइज करेंगे, ये नाम बिल्कुल सुने हुए लगेंगे, ज़्यादा मुश्किल कुछ भी नहीं लगेगा। अब वैसे अब मैं बात करूँ कि भाई आज मैंने क्लासिफिकेशन पढ़ ली है, क्या मैं साल भर बाद इसको किसी को सुना सकती हूँ? भाई मैं भी नहीं सुना सकती। ये पढ़ना पड़ता है, एग्जाम में देना पड़ता है और भूल जाना होता है, फिर पढ़ना पड़ता है, फिर एग्जाम में देना होता है, फिर भूल जाना होता है। कुछ टॉपिक्स ऐसे ही होते हैं, तो क्लासिफिकेशन भी ऐसा ही टॉपिक है। लेकिन आप जब जब इसको रिवाइज करेंगे, इन नाम से फैमिलियर होते जाएंगे, उतना ही बेनिफिट आपको मिलता जाएगा, ठीक है। हाँ, पीडीएफ में लगा दूंगी बच्चे आपको, इसमें जो इम्पोर्टेंट लगाए हैं वो पीडीएफ में भी इम्पोर्टेंट लगा दूंगी मैं, don't worry, ठीक है। चलो, anything, any question from today's class, या फिर मैं क्वेश्चन पूछना शुरू करूं? बताओ फटाफट से, तब तक यहाँ भी कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं।
Okay Nivedita, I am just reading your comment. Okay, so कुछ कमेंट्स मैंने आपके यूट्यूब के भी पढ़े हैं। तो गाइज मास्टर्स के लिए अगर आप मास्टर्स एंट्रेंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, अपने ग्रेजुएशन करके आपने मास्टर्स एंट्रेंस के लिए प्रिपेयर करना है, तो ये क्लासेस आपके लिए हेल्पफुल रहेंगी मास्टर्स के एंट्रेंस में। अगर आप ऑलरेडी मास्टर्स में एडमिशन ले चुके हैं तो आप इससे थोड़ा हायर लेवल का पढ़ेंगे, यहाँ थोड़ा बेसिक लेवल है तो फिर ये आपके किसी काम के नहीं है। मतलब जैसे नेट निकालना है, SRF निकालना है तो उसके लिए यूज़फुल नहीं है। ग्रेजुएशन कंप्लीट करके मास्टर्स का एंट्रेंस कर रहे हैं तो बिल्कुल आप जो है इसका यूज़ कर सकते हैं क्लासेस का। Nivedita, I have recorded your query. बच्चे आपको क्लास दिखाई नहीं दे रही है जो भी आपकी IBPS AFO की क्लास है, तो इस वीडियो के नीचे या फिर आप मुझे मैसेज भी कर सकते हैं। Just leave your email address, मुझे आपका ईमेल एड्रेस चाहिए होता है सो that मैं टेक्निकल टीम को बता सकूं कि ये ईमेल एड्रेस को क्लासेस नहीं दिख रही हैं, जस्ट सॉल्व it out, है ना। तो तभी विद इन 2 डेज आपकी कोई भी प्रॉब्लम जो है सॉल्व कर दी की जाती है। और आप खुद भी मेल कर सकते हैं एट the support adda247, है ना, सपोर्ट adda247 पर आप खुद भी मेल कर सकते हैं और आप अपना मेल एड्रेस मुझे भी दे सकते हैं सो that मैं एक बार टेक्निकल टीम को बोल दूं और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व की जाए, ठीक है। इसीलिए बच्चे, क्योंकि हमने आप लोगों का जनरली सारे टीचर्स ने आप लोगों का सैटरडे और संडे 2 दिन फ्री छोड़ा हुआ है ताकि आप वीकली रिवीजन कर सके। पूरे वीक में जो भी आप लोगों ने पढ़ा है वो आप सैटरडे संडे रिवाइज कीजिए। सैटरडे संडे इसीलिए आपको फ्री छोड़ा हुआ है, ठीक है। और जब साथ साथ जैसे क्लास के बाद आप साथ साथ रिवीजन करेंगे ना, वो रिवीजन 10 मिनट में हो जाती है। चलो, so this is the end of our class guys. Any और कोई और क्वेश्चन है तो भाई फटाफट से पूछो। नहीं है कोई क्वेश्चन? चलो, तो PDF आपको मिल जाएगी कल, क्योंकि आपका ब्लू बैकग्राउंड था इसलिए मैंने वो नहीं भेजा, उसका बैकग्राउंड चेंज करना है ताकि आप उसको इजीली प्रिंट करवा सकें, तो वो भी मैं भेजती हूँ और आज की PDF भी आपको मिल जाएगी, right. So any question and queries you can just write me down, okay. And Nivedita, your queries I have just taken care of. आप just अपना email address इस वीडियो के कमेंट में भी छोड़ सकती है या फिर मुझे टेलीग्राम पर मैसेज भी कर सकते हैं। I will pass on your message, okay.
चलो कोई क्वेश्चन नहीं।